Hello dear viewers, class 11 में admissions के फॉर्म भरे जा चुके हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं कि कब उन्हें ये पता लग जाए कि उन्हें किस स्कूल में एडमिशन मिला है। खैर, ये तो इकतीस को ही पता लग सकता है, इससे पहले तो पता नहीं लग सकता। लेकिन थोड़ा बहुत आपको आइडिया ज़रूर हो जाएगा कॉमन मेरिट लिस्ट से कि आपका रैंक जो है कॉमन मेरिट लिस्ट में कहाँ पर है। रैंक का मतलब आप किस पोजीशन पर हैं और साथ ही में टोटल सीट्स जो है साइंस स्ट्रीम में कितनी अवेलेबल है। तो इससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कि आपको साइंस स्ट्रीम मिलने का चांस है या फिर नहीं है। तो इस वीडियो में मैं साइंस स्ट्रीम से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स आपको बताऊंगा। ऐसे 84 कैंडिडेट्स हैं जिनके 100% मार्क्स हैं और इन्होंने साइंस स्ट्रीम फिल किया हुआ है। तो इनको जो है साइंस स्ट्रीम मिलने के चांसेस तो खैर है ही हैं, लेकिन अगर इन स्टूडेंट्स की बात करें जितने भी 100% वाले हैं ये नॉन सीबीएसई बोर्ड वाले हैं। आप रोल नंबर्स देख सकते हैं, तो रोल नंबर्स सीबीएसई वाले जो रोल नंबर्स होते हैं उससे मैच नहीं कर रहे हैं। कॉमन मेरिट लिस्ट में जाकर आप चेक कर सकते हैं इस चीज़ को। दूसरी चीज़, 95 से लेके 100% तक के जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनके मार्क्स इस रेंज में हैं, वो करीब 268 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने साइंस स्ट्रीम फिल किया हुआ है। सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स जिन्होंने साइंस स्ट्रीम फिल किया हुआ है वो 91 से लेके 95.99 परसेंटेज वाले स्टूडेंट्स हैं। इन स्टूडेंट्स ने सबसे ज़्यादा साइंस स्ट्रीम फिल किया हुआ है और कितने applicants हैं ऐसे? 728। चलिए अब बात करते हैं टोटल applicants कितने हैं साइंस स्ट्रीम में। तो टोटल applicants करीब 4100 के आसपास हैं। ये आपके टोटल applicants हो गए जिन्होंने फर्स्ट प्रेफरेंस साइंस भरा है। बात करते हैं सीट्स की। सीट्स कितनी अवेलेबल है साइंस स्ट्रीम में? तो साइंस स्ट्रीम में आपको सीट्स देखने को मिलेगी करीब 3050, 10-20 ऊपर नीचे हो सकती हैं, तो मेरे हिसाब से 3050 है। ये एग्जैक्ट ज़रूरी नहीं है कि पूरा एग्जैक्ट ही हो, 10-20 आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें एक सीट पर लगभग कितने लोग या कितना परसेंटेज है, तो साइंस स्ट्रीम में करीब 1.3% के हिसाब से चीज़ें चल रही हैं। परसेंट छोड़िए, मतलब 1.3 का मतलब ये है कि सीट एक है और उस सीट को लेने वाले 1.3 लोग हैं। साइंस की बात कर रहा हूँ, साइंस स्ट्रीम में।
बात करते हैं कि इस बार science स्ट्रीम को लेकर स्टूडेंट्स का रिस्पॉन्स कैसा रहा। तो इस बार भी कोई ज़्यादा इतना नहीं रहा कि सबको science स्ट्रीम ही चाहिए, ठीक ठाक रिस्पॉन्स रहा। तो 1.3 है, एक सीट के पीछे 1.3 स्टूडेंट्स लगे हुए हैं, तो कोई ज़्यादा इतना बड़ा कंपटीशन science स्ट्रीम में देखने को नहीं मिल रहा जितना कि हमें आर्ट्स स्ट्रीम में देखने को मिल रहा है। तो अगली वीडियो में मैं आर्ट्स के बारे में बताऊंगा कितनी सीट्स हैं और कितने applicants ने आर्ट्स भरा है, और आर्ट्स भी आजकल जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसको प्रेफर कर रहे हैं।